Hello everyone, welcome to this brand new YouTube video. इस वीडियो के अंदर पिछली बार की तरह ही मैं बुक्स आपके साथ में कुछ शेयर करने वाला हूं। अगर आप एक ट्रेडर हो तो बहुत ज्यादा डाउट्स आते होंगे मन में कि ऐसी कौन सी कुछ बुक्स हैं जो हमें पढ़नी चाहिए ऑन अ रेगुलर बेसिस, ताकि हमारी साइकोलॉजी, हमारा technical analysis, हमारा risk management up to date रहे और नए मार्केट, बदलते मार्केट के साथ में हम खुद को इवॉल्व कर पाए। इस वीडियो के अंदर मैं आपको पांच ऐसी बुक्स बताने वाला हूं technical analysis की, और लास्ट में एक बहुत बड़ा सरप्राइज भी देने वाला हूं जो आपके trading करियर को इंप्रूव ही नहीं करेगा बल्कि 180 डिग्री टर्न कर देगा अगर आप अभी नुकसान कर रहे हो या फिर अपनी साइकोलॉजी को, अपने एनालिसिस को, अपने रिस्क मैनेजमेंट को कंट्रोल में नहीं ला पा रहे हो। तो without wasting any time, let's get started. पहली किताब जो मेरे लाइब्रेरी में है और मैं बोलूंगा कि हर ट्रेडर के लाइब्रेरी में होनी चाहिए, एक बडिंग ट्रेडर के लिए, एक बिगिनर ट्रेडर के लिए, उसका नाम है technical analysis of the financial markets by John J Murphy. ये बुक इतनी ज्यादा यूजफुल है किसी भी बिगिनर के लिए क्योंकि ये आपको technical analysis का रियल मीनिंग सिखाती है। जब कोई ट्रेडर नया नया मार्केट में शुरू करता है तो उसे दिमाग में सबसे पहला डाउट ये आता है, यार ये जो मैं चार्ट पे पढ़ रहा हूँ, ये जो मैं एनालिसिस कर रहा हूँ, क्या ये एक्चुअली यूजफुल है मेरे लिए या फिर नहीं है? कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये बस मेरे को बेवकूफ़ बनाने के लिए मार्केट में एक पिक्चर बनाई जा रही है और मैं इस पर trading करूंगा तो मेरे को लॉस हो जाएगा। इन शॉर्ट, कॉन्फिडेंट नहीं हो पाते हैं technical analysis के ऊपर। ये बुक आपको technical analysis पर confidence बिल्ड करने में बहुत हेल्प करेगी। क्यों? क्योंकि ये technical analysis का लॉजिक आपको बताएगी, क्या होता है technical analysis, प्राइस एनालिसिस क्या होता है, कैसे प्राइस एक्शन बनता है। साथ ही साथ ये बुक आपको प्राइस एक्शन एनालिसिस करना भी सिखाएगी। उसके अलावा ये आपको कुछ ऐसे indicators के बारे में भी बताएगी जो technical analysis में इंपॉर्टेंस रखते हैं। For most, most of the part of this book, this is a must read and आप लोगों को ये बुक पढ़नी चाहिए अगर आप एक बडिंग ट्रेडर हैं तो। मूव ऑन करते हैं हम लोग हमारी अगली बुक पे। अगली बुक का नाम है trading in the zone. ये नाम आपने बहुत जगह सुना होगा, जब आप गूगल पे सर्च करते हो best books for a trader तो ये नाम भी टॉप पर आता होगा, trading in the zone. Mark Douglas की ये बुक है and it is one of those books जो मैंने अपने trading करियर की शुरुआत में पढ़ी थी और एक या दो बार नहीं, चार पांच बार ये मैं बुक को पढ़ चुका हूं। और आज तक कभी भी मैं अपने कैपिटल को बढ़ाता हूं या फिर मैं स्केल करता हूं अपने अकाउंट को, तो मैं इस बुक को एक बार वापस से पढ़ता हूं जस्ट टू मेक श्योर मेरी साइकोलॉजी एकदम सही पॉइंट पर रहे। नाउ ये बुक जरूरी क्यों है एक ट्रेडर के लिए? ये बुक इसलिए जरूरी है क्योंकि मोस्टली इस बुक के अंदर साइकोलॉजी की बात करी गई है और कैसे साइकोलॉजी एक ट्रेडर के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखती है।
साइकोलॉजी सिर्फ एक ट्रेडर के trading करियर में ही नहीं बल्कि उसकी लाइफ में भी पॉजिटिव और अच्छी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप लोगों ने एक कहावत तो सुनी होगी, बहुत लोग बोलते हैं कि इंसान पहले अपने दिमाग से, अपनी सोच से अमीर बनता है, उसके बाद वो रियल लाइफ में उसको मैनिफेस्ट करता है। और ये बात कहीं ना कहीं बहुत हद तक सच भी है। कोई बिजनेसमैन सक्सेसफुल बनता है अपने माइंडसेट की वजह से। उसी तरीके से आपकी स्ट्रैटेजी हो सकता है बहुत अच्छी हो, लेकिन अगर आपके पास में अच्छा माइंडसेट नहीं है उस स्ट्रैटेजी को एग्जीक्यूट करने के लिए, तो आप trading में सक्सेसफुल नहीं बन सकते। और ये सबको पता है, it is a hard truth of the market. तो आप लोगों के लिए ये बुक एक मस्ट रीड है अपनी साइकोलॉजी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, ओवरऑल अपनी लाइफ को इंप्रूव करने के लिए और साथ-साथ अपने trading करियर को एक अच्छी बूस्ट देने के लिए। तीसरी बुक बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल और इंपॉर्टेंट बुक है, क्योंकि आपको ये किताब ये जानने में हेल्प करेगी कि एक्सपीरियंस्ड और बड़े traders मार्केट के अंदर कैसा सोचते हैं। अगर आज फॉर एग्जांपल मैं किसी बिजनेस को, नया नया बिजनेस को शुरू करता हूं, मेरे पास कुछ कनेक्शन है, कुछ लोगों को मैं जानता हूं जो उस बिजनेस में ऑलरेडी काम कर चुके हैं, ओवरऑल उन्होंने बिजनेस के अंदर बहुत पैसा कमाया है, तो मैं सबसे पहले क्या करूंगा, मैं उन एक्सपीरियंस लोगों से जाकर ये एडवाइस दूंगा कि this is the business that I want to start and what is the right way to do it. That would be my first step. यही पहला स्टेप होना चाहिए एक ट्रेडर का। आप जब मार्केट में एंटर करो, ऐसे लोगों को ढूंढो जिनके पास बहुत सारा एक्सपीरियंस है, बहुत सारी नॉलेज है और मार्केट के अंदर उन्होंने अपना एक बड़ा नाम बनाया हुआ है। बट हर बिगिनर यही बोलता है, सर हम लोग तो, हमारे पास तो इतने कनेक्शंस नहीं है कि हम सबसे मिल पाए। तो ऐसे लोगों के लिए ये बुक बहुत शानदार बुक है। इस बुक का नाम है Market Wizards. इस बुक की सबसे खास बात यह है कि ये सारे इन्फ्लुएंशियल traders जितने भी रहे हैं, obviously not all but most of them, उनके इंटरव्यूज के अराउंड ये बुक लिखी गई है। ऑथर ने ये बुक लिखी है वन टू वन इंटरव्यूज करने के बाद में, और उस नॉलेज को कंसोलिडेट करके इस बुक के फॉर्म में अपने व्यूअर्स, अपने रीडर्स तक इस बुक के थ्रू उस नॉलेज को पहुंचाया है। जिन traders ने इस बुक के अंदर इंटरव्यूज दिए हैं और जिनके इंटरव्यूज से आप सीख सकते हो, उनके कुछ नाम हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं। ब्रूस कॉवनर, रिचर्ड डेनिस और पॉल जोन्स जैसे इंपॉर्टेंट और बड़े मार्केट पार्टिसिपेंट्स ने अपने इंटरव्यूज दिए, जिसके बाद ये बुक लिखी गई और ऑथर ने छापी। ये बुक पढ़ोगे तो आपका trading के लिए पर्सपेक्टिव बहुत चेंज हो जाएगा, आपको अच्छे से समझ में आएगा कि कैसे एक बड़े इंस्टीट्यूशन साइज पर आकर के सोचा जाता है, माइंडसेट को कैसे इंप्रूव किया जाता है और कैसे एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बना जाता है। It is a must read. चौथी बुक आपको इतना ज्यादा हेल्प करने वाली है अगर आप एक स्विंग ट्रेडर हो तो, क्योंकि ये बुक दो चीजों का मिक्सचर है। क्या-क्या दो चीजें? सबसे पहले तो मैं आपको बुक का नाम बताना चाहता हूं। बुक का नाम है Trade Like a Stock Market Wizard. ये भी मार्क ने लिखी है, not Mark Douglas but some other Mark, I am forgetting the second name.
But this book is a must read for you अगर आप लोग स्विंग trading करते हो या फिर थोड़ा सा पोजिशनल trading के डायरेक्शन में हो तो आपके लिए मस्ट रीड बुक है इन तीन चार रीजंस की वजह से। सबसे पहला रीजन ये है, मार्केट के अंदर दो टाइप की अप्रोचेस होती हैं। एक होती है फंडामेंटल एनालिसिस, दूसरी होती है technical analysis. फंडामेंटल किया जाता है जब आप इन्वेस्ट करना चाहते हो और टेक्निकल किया जाता है जब आप ट्रेड करना चाहते हो। बट अगर मैं आपको बोलूं कि आप फंडामेंटल और technical analysis को मर्ज करके टेक्नो फंडामेंटल एनालिसिस कर सकते हैं, तो आप सोचेंगे सर आप ये क्या बात बोल रहे हैं, बट ऐसा पॉसिबल है। और ये करने का सबसे बड़ा बेनिफिट मैं आपको बताता हूं क्या होता है। कहानी सम-, समझते हैं। मान लेते हैं एक शेयर है एक्स वाई जेड, ये बहुत फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, अभी अंडर वैल्यूड है। आपको ये स्टॉक परचेज करना चाहिए, लेकिन कब परचेज करना चाहिए वो आप कैसे पता लगाओगे? वो आप बैलेंस शीट देख के पता नहीं लगा पाओगे। वो पता लगाने के लिए आपको आना पड़ेगा चार्ट पे। चार्ट पे आप देखोगे क्या यहां पर कोई ऐसा पैटर्न बन रहा है जो मेरे को मार्केट में पार्टिसिपेंट्स का राइजिंग इंटरेस्ट दिखाए स्टॉक के अंदर, जो मेरे को ये समझाए कि स्टॉक के अंदर धीरे-धीरे करके लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं, स्टॉक को परचेज करना चाहते हैं, परचेज कर रहे हैं। उस पॉइंट पर आप एंट्री लोगे और फिर अपने प्राइस एक्शन टारगेट्स के हिसाब से प्रॉफिट्स को बुक करोगे। टेक्नो फंडामेंटल एनालिसिस एक बहुत ज्यादा, अ, अच्छी अप्रोच मैं बोलूंगा for swing and positional traders, and ये बुक आपको वो अप्रोच को मार्केट के अंदर अप्लाई करना बहुत अच्छे से सिखाती है। कौन सा स्टॉक लेना है, कैसे टेक्निकल करना है, कब एंट्री लेनी है। It is a wonderful book for traders जो स्विंग और पोजिशनल trading करते हैं। साथ ही साथ अभी रिसेंटली आपने देखा होगा 2021 में और 2023 में भी मार्केट्स में एक बहुत बड़ा बुल रन आया। 2021 में मार्केट्स, 2020-21 में मार्केट 7000 से, अ, 14,000, 15,000, 16,000 तक हाई बनाए। उसके बाद में, अ, 2022 और 2023 के अंदर मार्केट्स ने नए नए ऑल टाइम हाइज देखे, जैसे कि 21,000 का लेवल देख लिया मार्केट ने, 18,000 का लेवल देखा था पहले। तो ये जो बुल रैलीज आती है मार्केट के अंदर, इनका फायदा आप कैसे उठा सकते हैं, वो अप्रोच इस बुक के अंदर ऑथर ने आपके साथ में शेयर करी है। टेक्नो फंडामेंटल एनालिसिस को यूज कैसे किया जा सकता है वो बता करके। आई होप आपको ये चारों बुक्स अभी तक पसंद आई। अब टाइम आ गया है सरप्राइज का, और एक ऐसी बुक मैं आपको बताने वाला हूं जिसके बारे में जान के आप थोड़ा सा माइंड ब्लोन हो जाओगे, और साथ में एक सरप्राइज गिफ्ट भी मैं आपको अपनी साइड से देने वाला हूं। तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आने वाला है। फिफ्थ और मेरी फेवरेट बुक है secrets of the pivot boss by Frank Ochoa. ये बुक इतनी शानदार है एक ट्रेडर के लिए, किसके अराउंड है, क्या है, वो सब मैं बताऊंगा, but this is a wonderful book for traders जो technical analysis को बहुत अच्छे से यूज करना चाहते हैं मार्केट्स के अंदर और अच्छे स्नाइपर एंट्रीज और एग्जिट्स बुक करना चाहते हैं। ये बुक आपको उस इंसान ने लिखकर दी है जिसने खुद पिवट्स बनाए थे। हाँ जी, मैं ये नहीं बोल रहा हूं ये कोई ऐसा ऑथर है जिसने पिवट्स सीखे उसके बाद में बुक लिखी, नहीं। The man who built the pivot system himself has written this book. इस बुक के अंदर इमेंस नॉलेज है, मल्टीपल टाइप के पिवट्स इस बुक के अंदर आपको सिखाए गए हैं, कैसे वॉल्यूम पिवट्स को यूज किया जाता है, कैमरिला पिवट्स को कैसे यूज किया जाता है, और काफी सारे ऐसे पिवट्स की नॉलेज आपको दी गई है। जो भी पिवट आपको पसंद आता है आप उसे चूज करो और अपनी trading स्टाइल के हिसाब से उसे मार्केट में अप्लाई करके trading कर सकते हो। ये बुक इतनी अच्छी है कि मैं इसे बहुत बार पढ़ भी चुका हूं और इसकी नॉलेज को बहुत बार अप्लाई भी कर चुका हूं। मैं आपके लिए जो सरप्राइज लाया हूं वो ये है कि अगर आप लोगों को बुक्स पढ़ना पसंद नहीं है, कई लोगों को नहीं होता, पहले मैं भी नहीं पढ़ता था बुक्स, बट आप चाहते हो ये सारी चीजें सीखना जो इस बुक के अंदर लिखी है, तो मैं एक फ्री कोर्स लॉन्च करने का प्लान कर रहा हूं जिसके अंदर मैं इस बुक के अंदर जितने भी पिवट्स पढ़ाए हैं वो सब मैं आपको सिखाऊंगा free of cost YouTube channel, हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो अगर आप चाहते हो कि मैं इस, इस बुक के अराउंड एक कोर्स बनाऊं और आपको पिवट्स को ढंग से यूज करना सिखाऊं, तो कमेंट में बस येस लिख देना या पिवट्स लिख देना और लाइक्स बहुत सारे डाल देना गाइस। इस वीडियो का हम लोग टारगेट रखते हैं 250 लाइक्स का। जैसे ही 250 लाइक्स कंप्लीट हो जाते हैं हम लोग कोर्स बनाना, कोर्स अपलोड करना शुरू कर देंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। और ये बुक आप लोग लाइफ में कभी नहीं भूलोगे अगर आप एक ट्रेडर हो तो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो कमेंट करके जरूर बताना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना guys. Thank you so much for watching. मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, और कोर्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you so much for watching. This is Divyam Parashar signing off. Take care, bye bye.